आज हम बनाने जा रहे हैं पके हुए चावल से, यानी बचे हुए चावल से बनाने जा रहे हैं फिरनी, जो कि बहुत टेस्टी होती है और आप इसको फटाफट से बना के तैयार कर सकते हैं क्योंकि ये पके हुए चावल से बनता है। तो आप उसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा, आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए फिर से एक रेसिपी लेके आई हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आपको पसंद आए। और अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट बॉक्स में मेरे को ज़रूर लिख के बताएँ कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ लिया है मैंने एक कटोरी चावल लिया है, पके हुए चावल हैं ये और ये बचे हुए थे मेरे पास, तो इनको हम मिक्सर में पीस लेते हैं। तो यहाँ मैंने मिक्सर जार लिया है और ये सारा चावल मैं इसमें डाल दूँगी। अब इसी के साथ यहाँ पे मैं डालूँगी एक लीटर दूध। तो ये दूध मैंने पहले से ही बॉईल किया हुआ था, ये वो दूध है, आप कच्चा दूध भी ले सकते हैं। तो यहाँ एक लीटर दूध में डाल दूँगी। तो यहाँ मैंने दूध डाल दिया है। अब इसको हम पीस लेंगे। हमें इसको एकदम दरदरा पीसना है, एकदम फाइन नहीं पीसना है। चावल जो है इसमें घुलने नहीं चाहिए, दरदरा रहना चाहिए। और यहाँ मैंने अब जो कढ़ाई चढ़ाई थी गैस पे, इसमें मैं सारा ये दूध और चावल पिसा हुआ डाल दूँगी। गैस को ऑन कर लेते हैं। तो हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए पकाना है, गाढ़ा करना है। आप देख सकते हैं चावल यहाँ पे दिख रहे हैं इसके दाने, मैंने इसको एकदम नहीं पीसा है फाइन। चावल यहाँ पे देखिए दिख रहा है। यहाँ डाल रही हूँ मैं एक छोटी कटोरी डाल रही हूँ यहाँ पे चीनी, लगभग तीन बड़े चम्मच के करीब चीनी है। चीनी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ मैं डाल रही हूँ केसर थोड़ा सा, ताकि इसका कलर बहुत बढ़िया आ जाए। अगर आपके पास है तो आप डालें, वरना अवॉइड कर सकते हैं। अब लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए हमें इसको पकाना है। ये देखिए चावल के जो ग्रैनुअल्स हैं वो दिखाई दे रहे हैं, छोटे-छोटे हैं, क्योंकि चावल जो है वो हमें थोड़े से इस तरह से दरदरा रखना है। अब इसको हमें देखिए इस तरह से चलाते हुए पकाना है। और यहाँ पे देखिए केसर जो है अपना कलर छोड़ रहा है दूध में, तो इस तरीके से आप चलाते हुए इसको अच्छे से गाढ़ा कर लें। ये देखिए चावल अभी यहाँ पे क्लियर दिख रहा है, छोटे-छोटे दाने हो गए हैं चावल के। तो इसको गाढ़ा कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए ये गाढ़ा हो गया और कितना बढ़िया कलर आ गया है, केसर का रंग बहुत अच्छे से निखर के आ गया है। और यहाँ देखिए तैयार है बनके। यहाँ डाल रही हूँ मैं हाफ टी स्पून डाल रही हूँ यहाँ पे इलायची पाउडर। इसी के साथ यहाँ मैंने कुछ ड्राई फ्रूट काट के रखे हैं, वो डाल देती हूँ, बादाम और पिस्ता थोड़े से मैं बचा लूँगी गार्निश के लिए। ये फिरनी बहुत ही टेस्टी लगती है और क्योंकि ये फटाफट से बनके तैयार होती है, क्योंकि चावल इसमें हमें पकाना नहीं है, क्योंकि पहले से ही चावल पके हुए हैं, तो इसलिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ये साइड में देखिए जो ये मलाई जम रही है, ये हम इस तरीके से स्क्रैच करते हुए अंदर कर लेंगे। और जो फिरनी है बनके तैयार है, इसको अब मैं सर्व कर ले रही हूँ। तो ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है देखने में, खाने में उतनी ही टेस्टी, उतनी ही मलाईदार है।
देखिए, देखने से ही लग रहा है कि कितनी बढ़िया ये फिरनी बनके तैयार हुई है। तो यहाँ मैं अब इसको कुछ ड्राई फ्रूट से भी गार्निश कर लूँगी। तो यहाँ मैं बादाम और पिस्ता से थोड़ा सा सजा ले रही हूँ। ये देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है, कितना कलरफुल लग रहा है ड्राई फ्रूट डालने से। जैसे ही पिस्ता डाला तो ये कितना सुंदर लग रहा है देखने में। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you.